आपने कभी न कभी तो birds को ऐसे V formation में उड़ते जरूर देखा होगा। ये formation, navy, air force और army personal स्वारा भी use किया जाता है। और ऐसा करने का सबका same reason होता है। तो क्या कभी आपने सोचा है, वो ऐसा क्यों करते हैं। ऐसा करने के दो reasons हैं। ऐसा करने से एक तो उन्हें clear line of sight मिलता है। और दूसरा energy consumption। उड़ते वक्त जो birds सबसे आगे होती है, और जब वो अपने wings को उपर नीचे हिलाती है, तो wings के नीचे high और उपर low pressure create होता है, जो कि bird को lift provide करता है। जो कि नीचे से उपर की तरफ move करता है, और जश्ट पीछे वाली bird को lift provide करता है, जिससे पीछे वाली bird को उड़ने के लिए थोड़ा कम power apply करना पड़ता है। और ये effect जैसे जैसे आप पीछे जाते जाते हैं और बढ़ते जाता है, और सबसे पीछे वाली bird को सबसे कम power apply करना पड़ता है, as compared to सबसे आगे वाली bird के। थोड़े थोड़े टाइम के gap के बाद birds अपनी position को swap भी करती हैं ताकि वे एक साथ ज्यादा से ज्यादा दूरी तक उड़ सकें।